जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बुध व्रत कथा सुनेंगे, जो कि गणेश जी को समर्पित है। तो गणेश जी की कथा सुनेंगे। तो दोस्तों, बुधवार का जो दिन होता है वो सभी देवी देवताओं में सबसे पहले पूजे जाने वाले भगवान गणेश को समर्पित होता है। बुधवार के दिन उपवास रखने का विशेष ही महत्व होता है, क्योंकि बुधवार के देवता भगवान गणेश जो कि बुद्धि के देवता हैं। हिंदू धर्म के अनुसार सप्ताह के सातों दिन अलग अलग देवी देवताओं को समर्पित है, फिर उन्हीं के अनुसार पूजा आराधना की जाती है। तो बुधवार के दिन जो भी व्यक्ति उपवास रखता है उसके जीवन में सुख समृद्धि हमेशा आती रहती है, मंगल जीवन रहता है। जो भी व्यक्ति बुधवार का व्रत करता है और पूरे दिन भगवान गणेश के साधना करता है, उस व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है। आइए सुनते हैं बुधवार व्रत की कथा। तो एक समय की बात है, एक व्यक्ति का विवाह हुआ, कई वर्ष बीत गए। विवाह के बाद उसकी पत्नी एक बार अपने मायके गई हुई थी। पत्नी के मायके में रहने की कई दिन बाद उसका पति अपने पत्नी को विदा कराने के लिए ससुराल पहुंचा। कुछ दिन ससुराल में रहा, उसके बाद अपने पत्नी को विदा कराने की बात अपने सास ससुर से बोला। तो उसकी सास बोली, दामाद जी कल चले जाना, आज बुधवार है, तो बुधवार के दिन बेटी ससुराल नहीं जाती है, तो आप विदाई आज विदाई नहीं करूँगी। फिर भी दामाद ने बात नहीं मानी, अपनी पत्नी का विदाई कराकर अपने घर की ओर चल दिया बैलगाड़ी से। तब रास्ते में जाते जाते पत्नी को बहुत तेज प्यास लगी। तब उसका पति पानी के तलाश में इधर उधर भटकने लगा। जब वह पानी लेकर काफ़ी समय बाद लौटा तो देखा कि पत्नी के पास कोई अन्य व्यक्ति उसी के वेशभूषा में पत्नी के पास बैठकर बातें कर रहा है। तब उसका पति उसे दूसरे व्यक्ति से लड़ने लगे और पूछने लगे कि तुम कौन हो, तुम मेरी पत्नी के साथ क्यों बैठकर बातें कर रहे हो। तब दूसरा व्यक्ति बोला कि यह मेरी पत्नी है। तब दोनों के बीच में भयंकर लड़ाई होने लगी। तब कुछ समय के बाद वहाँ पर सिपाही आ गए और स्त्री से उसके असली पति के बारे में पूछने लगे। दोनों व्यक्ति एक ही जैसे दिख रहे थे। स्त्री भी हैरान हो गई कि इनमें से कौन सा मेरा पति है। वह दुविधा में पड़ गई क्योंकि दोनों एक जैसा देखने में लग रहे थे। तब पहला पति कहा कि हे भगवान, ये आपकी कैसी लीला है। तभी वहाँ आकाशवाणी प्रकट हुई और बोली कि बुधवार के दिन पत्नी को विदा कराकर नहीं ले जाना चाहिए था। ये सब सुनकर पहला व्यक्ति समझ गया कि यह सब भगवान बुद्ध की लीला है। फिर वह व्यक्ति भगवान बुद्ध यानी कि गणेश भगवान से प्रार्थना करने लगे और क्षमा मांगने लगे। तब भगवान गणेश अंतर्धान हो गए और उस व्यक्ति को अपनी पत्नी मिल गई। तभी से दोस्तों बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा होने लगी। तो आप सब बोलिए श्री गणेश भगवान की जय। तो दो, दोस्तों ये कथा मेरा यहीं तक का था। कैसा लगा ये कथा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।